हाँ ला खड़ी हो। पहली सूती वस्त्र मिल इन पूछे। हाँ है कठे है ब्यावर, ठीक है। लूणियारा जिला बता देंगे, बता दो। अजमेर, नागौर, पाली, अच्छा होता है, बैठ जा। कौन बताओगे? है तो बताओ, खड़ी हो तो तू सीधी जोधपुर लेगी। बीच में आ नदी है, बांदरो को नहीं कूद गई, इनो इन्ने जागो। आ नदी है, कर्म ही जागी। हाँ ठीक है, शाबाश, बैठ जा। और कौन बताओ? ले चलो, बिना जरूरत काट ये छोड़ दिया कई कई जिला, कोई विशेष बात भी को नहीं मा। ले इडोक सो एक काटे हटू देखियो, जरूरत भी को नहीं बिया, ये देखियो क्यों बढ़िया काटे सुनो, लिखो भी। सलूम्बर, सलूम्बर, सलूम्बर। मैन क्या काटे हुए लिख दियो तो फिर पूछो क्यों, लिख दियो उदयपुर से काट कर, शाबाश, उदयपुर से काट कर, उदयपुर से काट कर, उदयपुर से काट कर। इसमें चार उपखंड और पांच तहसील, बोलो इतनी दूर में पांच तहसील ठोक दी। चार उपखंड व पांच तहसील।
सराड़ा तहसीला नाम लिखो। तहसील रटनी कोई जरूरी को नहीं है, बस मेन स्थान आ गयो बीती ध्यान रखनी, तहसीला रटनी घड़ी जरूरत को नहीं है। अब वो पहली भी कौन पूछी जी कदी। सलूम्बर, देखो सलूम्बर जिलो है तो सलूम्बर तहसील तो होएगी, तीनों ही सह के ऊपर है। सलूम्बर, सराड़ा, सेमारी, सलूम्बर, सराड़ा, सेमारी, सराड़ा, लसाड़िया, वो थाने याद रखना ही पड़ेगा लसाड़िया। एक जल्लारा और है, कोई जरूरी को नहीं रटो थी, अपने काम की चीज है वह रटनी है बस। एक सराड़ा काम आओगो, एक सलूम्बर काम आओगो, एक लसाड़ियो, बस तीन ही काम आओगा। सलूम्बर, सराड़ा, सेमारी, लसाड़िया और जल्लारा याद करो तो कर लियो, नहीं करो तो कोई जरूरी को नहीं। क्या यो पेन पड़ गयो तो तू ऊपर करिया ले लेगी पेन, ट्राई कर दिखानी बावड़ी है पड़ियो रहने दे। पेन देख चार करने वेल रखे, एक नीचे पड़ गयो तो क्या फर्क पड़ा? ये वाइटनर अभी की जरूरत पड़ गई, अभी की लिखाई ही कोनी, आगे जरूरत पड़ेगी। चिड़ी है लिखे, हाँ लिखो। अभी कोई पर्सन कौन बने है? अभी पर्सन एक इतो ही बने है, सलूम्बर एक जिलो है। पड़ोसिया का नाम और लिखो, बॉर्डर सीमा है, सीमा, सीमा हैदर। ये जिला बनाओ। अब आकृति किसी का बात देख लियो, ऐसी जिला बनाओ। इधर लिखो उदयपुर, उदयपुर, उदयपुर। इत लिखो डूंगरपुर, डूंगरपुर। प्रतापगढ़, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़। ए भी याद रखनी जरूरत को नहीं, ए भी जरूरत को नहीं है। देखो नक्शो तो इश्यू है, अंदर भरोगा के भरोगा तो बड्डो बना के भर लियो भी, बड्डो बनाओ थोड़ो सो भर लियो, कोई नहीं लाग रहा के रुपया लागे तो भर लियो, थोड़ो सो बड्डो बना लिया बस इन तरीकों, जरूरी को नहीं सेम ही डिजाइन आवे, बनाओ।
सराड़ा ऊपरी साइड जहां है वहीं भरना है। सराड़ा, सेमारी, सेमारी, सेमारी नीचे बॉर्डर ना काटने लाग जियो। वो देखो ये यहाँ है बीच में खुद सलूम्बर, सलूम्बर दो लिख दियो। ओ लसाड़ियो, ओ जल्लारा, लसाड़िया जल्लारा क्या है लिख लियो, ठीक लिख लियो, लिख लिख लियो, ठीक, शाबाश। देखो कौन सो जिलो करा रहे हो, अब जिलो बन गया हो सलूम्बर। राणा लाखा एक सोगन खाई की याद है तो? अच्छा लाखा क्या सोगन खाई, लाखा टाबर खाई किसने? शाबाश, चूड़ा ने। चूड़ा ने कसम खाई थी कि मैं और मेरे वंशजों में से कोई भी मेवाड़ की राजगद्दी पे नहीं बैठेगा। और चूड़ा के वंशज जो आगे चले वो चूड़ावत कहलाए, चुंडावत या चूड़ावत, ठीक है। राजगद्दी पर असली हकदार, असली वारिस तो था चूड़ा, लेकिन राजगद्दी मिली किसको? मोकल को। तो चूड़ा ने बहुत बड़ा त्याग किया, बड़ो ही त्याग। अभी राजगद्दी कौन छोड़े थे बताओ? प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री गद्दी कौन छोड़ देगो? तो भाई बात राजगद्दी। तो लाखे ने बहुत सारे अधिकार दिए चूड़ा को। एक तो मेवाड़ में पट्टा जारी होगा, आपके साइन सबसे पहले होंगे, आपकी इजाजत से ही कोई मेवाड़ की राजगद्दी पे बैठेगा। तो मेवाड़ का महाराणा राजगद्दी पर बैठने पहले कहता चुड़ावत जी थे आओ, बोलना नाम एक और बैठा। इतिहास में ऐसी दो तीन बार समस्याएं आई, लेकिन फिर भी चुंडावत जो है, चुड़ावत है, नहीं बैठे, यानी इनके वंशज, ठीक है। और बड़े बड़े ठिकाने दिए गए कि ए बड़ा बड़ा ठिकाना जगह नहीं, ए चुंडावत जी थे रखो। मेवाड़ का महाराणा अगर नहीं है तो राजगद्दी कौन संभालेंगे? अगर मेवाड़ में कोई राजगद्दी लेके कोई झगड़ो हो गयो तो बा सलटाओगो कौन? जिया कद होयो झगड़ो, महाराणा प्रताप की जगह किसको बना दिया था? जगमाल को। तो वहीं पर कृष्णदास चुंडावत ने तलवार बांध के महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक कर दिया। क्यों? क्योंकि ये असली वारिस थे। तो ये जो सलूम्बर ठिकाना है, ये एक ठिकाना था उस समय, और ये ठिकाना जो है बड़े ठिकानों में थे, प्रथम श्रेणी के ठिकानों में थे, बड़े लेवल के ठिकानों में थे। और ये ठिकाना भी किनके पास था? तो जब भी सलूम्बर का जिक्र आएगा तो फिर चुंडावतों का जिक्र आएगा। रतन सिंह दो होड़ा है, एक नहीं दो।
एक रतन सिंह, पाछो दूसरो रतन सिंह, दोनों रतन सिंह को जिक्र है। रतन सिंह दोनों ही की है, किस ठिकाने से? पहला रतन सिंह सलूम्बर ठिकाने से था, खानवा युद्ध में गया था। राणा सांगा हो गया था घायल। राणा सांगा घायल होती बोल भी राजगद्दी में हाथी को बुरकी नहीं बिठाओ, कोई बैठे हो गो जदी तो नहीं सेना बाज खड़ी रहेगी। तो बोल भी मेवाड़ को महाराणा नहीं है तो फिर मुकुट कौन फेर सके? बोलते तो चुंडा का वंशज थे पहले। तो उस समय रतन सिंह ने मना कर दिया था कि भी मेरे वंशजों में से कोई भी राजगद्दी पे नहीं बैठेगा, कसम खाई है मेरे पूर्वजों ने। तब झाला अज्जा ने धारण किया था। तो एक तो ये जो रतन सिंह था वो कहाँ का था? एक वो चुंडावत मांगी सेनानी सिर काट दे दियो छतरानी। वो जो हाड़ी रानी थी वो सलूम्बर के रतन सिंह की ही वाइफ थी। ये रतन सिंह दूसरा है, ये दूसरा है, क्योंकि बीच कम से कम ये मान लो कि चार पांच शासक और आ जाएंगे ठाकर, तो नाम रिपीट हो जाए चार पांच पीढ़ियां बाद। ये दूसरा रतन सिंह, ये पहले हुआ है सांगा के समय, ये हुआ है किसके समय? कद सांगो और कद राज सिंह, यानी चार पांच पीढ़ियां बीत गई बीच में। तो ये भी हाड़ी रानी, यानी हाड़ी रानी का स्मारक भी कहाँ है? तो लिखो सलूम्बर चुंडावतों की प्रथम श्रेणी का ठिकाना था। सलूम्बर चुंडावतों का, चुंडावतों का प्रथम श्रेणी का ठिकाना था, प्रथम श्रेणी का ठिकाना था, प्रथम श्रेणी का ठिकाना था। खानवा युद्ध में, खानवा युद्ध में सलूम्बर से रतन सिंह चुंडावत गया था। मेवाड़ की अरावल सेना में रहते थे चुंडावत। वही खानवा युद्ध में सलूम्बर से रतन सिंह चुंडावत गया था। हाड़ी रानी का स्मारक सलूम्बर में है, वो और बातें नहीं लिखेंगे, सिर्फ अपन हाड़ी रानी का स्मारक ही लिखेंगे एक बार। हाड़ी रानी का स्मारक सलूम्बर में है, हाड़ी रानी का स्मारक सलूम्बर में है। वो हाड़ी रानी कविता वगैरह यहाँ जिक्र नहीं करते, सिर्फ इतना ही ध्यान रखना हाड़ी रानी का स्मारक किस जिले में है? सलूम्बर में है। एक झील है, फेमस झील है, वह इंपॉर्टेंट झील है, कौन सी है? शाबाश, जयसमंद। अब थे जद उदयपुर देखने जाओ नहीं या पीछे उसके थे गया हो गया, गए कोई? कद गया, के काम गई है? स्कूल को टूर?
अच्छा डूंगरपुर की है तू, फिर तो ठीक है, फिर तो फिर के जानो पड़े तो पास में मारो देख ले, पास में स्थान है, मैं कदी कौन गया तो पास में जाना, दूर का ढोल सुहावना आवे। अगर थे उदयपुर गएड़ा हो, मान ले थारो पेपर सेंटर आ गयो, तो देखने लायक जो चीज है दो तीन झील ही है उदयपुर में, इतनी तो है पिछोला झील, फतेह सागर झील, स्वरूप सागर है ही कोनी, एक पिछोला है वो देख लियो, और बटी वो करनी माता रोप वे पे चार पांच चीज बस हो गया भ्रमण, इतना ही है बस। क्योंकि राजस्थान आरान पहाड़ देखना ज्यादा शौक है, अपन शौक क्या पहाड़ देखना, और जगह पहाड़ी लोग है बन रेगिस्तान देखना शौक, क्यों बेचारा रेगिस्तान कौन देखड़ो। अब कई बार मत तो बनाऊंगा नहीं आप बनाऊंगा कुल्लू मनाली को बिना को, अब बढ़ जाके देखा कि पहाड़ों के देखे तो बोले वाह यार क्या सीनरी है। अब सीनरी देख ली, आधे घंटा बाद और वो यार पेड़ देख कितना बड़ा बड़ा है, वाह यार क्या सीनरी है, वाह यार क्या सीनरी, यहाँ करके आदमी दाख जी आप पहाड़ देखे, फिर क्या यार चलना पाछा देख ली, क्योंकि देखने लायक वही कौन पहाड़ाओं के देखे तो थे बताओ। लेकिन आपने लोगों शौक है तो बढ़ जाके बे दो चार पहाड़ है बे देख लियो आपने, क्यों मारली साइड आना पहाड़ देखेड़ा कौन, मैं तो आप पहली बार पहाड़ देखे यहाँ चूमो सो करो लो पहाड़ ही इतना बड़ा है, क्यों? क्योंकि सदा ही रेता रेड़ा तो देख लियो उदयपुर। लेकिन आ झील पहली देख कौन पाता, मेरी भी कौन देख, उदयपुर में दो बार चले गए, आ झील कौन देख, क्योंकि उदयपुर की थोड़ी दूरी पर है, बे तीनों झील है एक जगह हो गया भ्रमण बस। अब आ झील दूसरे जिले में आ गई, कौन सी? जयसमंद। कौन बनवाई? जय सिंह। राजसमंद कौन बनवाई? राज सिंह। सबसे बड़ी कृत्रिम झील राजस्थान की, सबसे बड़ी कृत्रिम झील। कृत्रिम समझ गया आगे? हाँ हाँ हाँ, मानव द्वारा निर्मित, शाबाश। इनमा सात टापू है, एक दो तीन चार पांच छह सात। सौ बडोड़े टापू तो नाम है बाबा बांगड़ो, शाबाश। हाँ वो प्यारी है, शाबाश, कितो अच्छो नाम है। सौ बडोड़ा वो नाम है, और सौ छोटी है गो बाबा वो बांगड़ो। एक बाबा को मगरो भी है, है? होटल अटल बनेड़ो है गेट, है होटल अटल बनेड़ो है शायद तक अंग में। एक ये पर्यटक स्थल पर जगह होटल वे नहीं बट क्योंकि आदमी जोश जोश में उठ तो हजार बड़वा चाह पिए वाला दे तीन सौ रुपये, चाह क्या ही जोगी कोनी कि दूध भी हुए कोनी, आदमी अफसोस होवे तो पर्यटक स्थल पर जाके होटल हटला में अपने रहने दे, क्योंकि आप चाह पिया जके मी दो तीन नाम करवावा बिगा पांच रुपया ध्यान बट कितना लागे तो अठे होटना आगा तो रहने दो। और हाँ कोई सागे कोई लल्लू बंजू है बिंग चौपड़नो है तो बात मेरी है कि नहीं मैं तो पॉपकॉर्न खाऊंगी। अब पॉपकॉर्न बारह दस रुपया मिले, देखा होते दस रुपया। ए कदी फिल्म देखने जाओ बठे ए पॉपकॉर्न डेढ़ सौ रुपया मिले। अब थारे के घर को लागे कह दे वो जानू पॉपकॉर्न खाऊंगी, अब जानू बेचारो डेढ़ सौ रुपया तड़ा होगो सीधो, तो फिर कोई फर्क कौन पड़े, तो जिसी डिमांड करो विसी करो भलाई, लेकिन बाकी आपने आपने जेब लागे जद गठी कौन जानो, ठीक है। तो बाबा का मगरा आ होटल में कौन जाना, आपने बारह होटल पांच रुपया में चाय पी लेंगा। बाबा का मगरा सौ बड्डो बांगड़ो, इंगे नजदीक एक पठार है, वो एग्जाम में भी पूछे है, कौन सो लसाड़िया। एक महल भी है रूठी रानी। देखो रूठी रानी को मेन जो है वो तारागढ़ है। रूठी रानी का मतलब राजा हूं लुगाई नाराज हो जाती, नाराज होना नॉर्मल बात है, नाराज होगी जगह महल में बैठती भी कोई नाम कटा देता रूठी रानी, कोई कमी को नहीं, हर जगह है रूठी रानी को महल, लेकिन मेन रूठी रानी एक ही होड़ी है जकी उमा दे, आ कोई और होड़ी होगी, बस ध्यान रख लिया। रूठी रानी का महल है कहाँ, जयसमंद। ये पूछा जा चुका है, इसे उल्टा पूछा था, लसाड़िया का पठार किस झील के किनारे? हेडिंग डालो जयसमंद झील, जयसमंद झील, जयसमंद झील, जयसमंद झील या डेबर झील। डेबर दर्रे से निकलने के कारण इसे डेबर झील भी कहते हैं, डेबर झील। आगे क्या लिखोगे? सलूम्बर। उदयपुर नहीं लिखना है, अब सलूम्बर लिखना है, सलूम्बर। निर्माण जयसिंह द्वारा, निर्माण जयसिंह द्वारा, गोमती नदी पर, गोमती। राजस्थान में मीठे पानी की सबसे बड़ी कृत्रिम झील, राजस्थान में मीठे पानी की सबसे बड़ी कृत्रिम झील, कृत्रिम झील। सात टापू है, दो बात लिख दियो क्या, सात टापू, सात, सेवन। बड़ा बाबा का बांगड़ा और छोटो प्यारी, बड़ा बाबा का बांगड़ा, छोटा प्यारी, प्यारी।
एक बाबा का मगरा है जिस पर रिसोर्ट बना हुआ है, होटल। याद रखो तो रख लिया, नहीं रखो तो कोई बात को नहीं। जयसमंद अभ्यारण्य भी है, है कि अठे आ गया तो नीचे लगा के स्टार लिख दो। जयसमंद अभ्यारण्य सलूम्बर, इसे जलचरों की बस्ती कहते हैं। जयसमंद अभ्यारण्य सलूम्बर, इसे जलचरों की बस्ती कहते हैं, इसे जलचरों की बस्ती कहते हैं। जलचरांगी बस्ती। अगलो लिखो अलग से, रूठी रानी का महल, रूठी रानी का महल, इसे बोलते हैं सलूम्बर को हवा महल। लिख दो सलूम्बर का हवा महल, सलूम्बर का हवा महल, सलूम्बर को हवा महल है। छोटो सो जिलो है, बस ये बना दियो, भी बना दियो। बनाने की भाई राजा वह राजा तो की बनाते भाई, देखो राजा के हाथ में है ये, राजा यहाँ नक्शो लियो है, गड़े रास्ता नक्शो गटसी गयो, मिट गयो गे, कोई बात नहीं। ये यहाँ नक्शो हाथ में लिए, यहाँ नक्शो हाथ में आयो, हाथ में आते कई देर तो सोचे हो गयो अनूपगढ़ काट दिया, फिर यहाँ करियो गयो, फेंक दियो, गिन लियो भाई कितना हो गया, उन्नीस हो गया, ठीक है तो डन। वो जो पेन फिर नहीं, वो दक्षिण दक्षिण में फिर गयो ज्यादा। उत्तर आरांग देख लो कि चार के पांती है। उत्तरी राजस्थान में ना तो ज्यादा मंत्री पद मिले हुए हैं, ना जिला बनाया है, एक बने हुए अनूपगढ़, शेखावाटी नीम का थाना वो बने हुए, बस बाकी के बने, बाकी से बन गया इन्हीं ने अटकर की बांती को नहीं आइडो। लिखो तो राजा है, राजा की बना सके, राजा आज्ञा है वो तो लिखो। सलूम्बर मेवाड़ की प्रथम श्रेणी का ठिकाना था, लिख दियोगे। ठिकाने का संस्थापक भीम सिंह चुंडावत था। ठिकाने ठिकाने का संस्थापक भीम सिंह चुंडावत था। भीम सिंह चुंडावत बहुत आंसर है, प्रश्न पूछूंगा जदे दोनों बहना होगे, दोनों बहना होगे, शाबाश, मम्मी एक सी ड्रेस ले आके दिए दोनों आन। लाइन आई गए सलूम्बर ठिकाना संस्थापक भीम सिंह चुंडावत हो।
दो बात आपने हाड़ी रानी की लिख दो, एक ही लिख दो, दो लिखने की जरूरत है। सीधा ही लिखो हाड़ी रानी का स्मारक सलूम्बर। कद लिखो? बढ़िया तो लिख दियो तो फिर रीस क्या करो तो कोई नहीं तो है। एक माता को नाम सुने डगे? हाँ, कौन सी? कोई माता गई डोगे? इडाना माता तू गई है, शाबाश। कड़े? हाँ, अब सलूम्बर में आ गयो। क्या विशेषता है माता की? हाँ, अलग अलग जगह चमत्कार है, क्योंकि कुछ अलग चमत्कार है। जैसे आप देशनोक में जाओगे तो वहां आप देखोगे चूहों को तो एक अलग चमत्कार है, वो ना बाहर फिरते मिलेंगे, एक सी साइज मिलेगी, ना कभी सांप घुसेगा वहां, ना कभी बिल्ली घुसेगी, तो एक अलग प्रकार का चमत्कार है। वैसे ही माता के यहाँ हर टाइम अग्नि जलती रहती है, अग्नि पर ऐसा मानते हैं कि माता खुद अग्नि से स्नान करती है। साल में तीन चार बार स्वतः ही यहाँ आग जल जाती है और उसके अंदर माता के जितने भी सब कुछ वहां जल जाता है माता की मूर्ति को छोड़ के। ऐसा मानते हैं कि माता क्या करती है, स्नान करती है, तो वो अग्नि बड़ी पवित्र मानी जाती है, लोग इनके दर्शन करते हैं जैसे ये खबर मिलती है। तो इसलिए शायद मंदिर खुला ही है, वो ऊपर नहीं है, उसके कुछ बना ही नहीं पाए आग लगने की वजह। क्यों खुला ही नहीं? हाँ खुला ही मंदिर है, या तो यूट्यूब पर देख लेना आप। तो लिखो इडाना माता, इडाना माता। बेबोरा गांव है ये, हैं? बेबोरा गांव में नहीं है क्या? सलूम्बर लिख दिया था आपने किया सलूम्बर। अग्नि वाली देवी, अग्नि वाली देवी, अग्नि वाली देवी। एक है गोसण बाबा, सुनेड़ो है किंगो नाम? किंगो सुनेड़ो? किंगो सुनेड़ो? तो रोलो क्या बचायो? गर्मी ज्यादा है क्या? तो बताओ क्या करा? एसी की बात है कि कमरे में एसी चाहिए बोड़ी, क्यों कमरो पूरा खुला है। फिर देखा दो महीना बाद घनी सर्दी पड़ेगी। एसी लानी महंगी कौन, चलानी बहुत महंगी है। कूलर लगवा दे, कूलर लाग रहे कौन के? आ लो था लो कूलर ले गया, अच्छा गल लाग रही है इतनी तो कौन मन तो कौन लाग रही है? करांगा ले कोई नहीं बयान पर यार टाबर आ जाए फिर खर्चो पानी आओगो जद करांगा, एक तो लाग रही है खर्चो। लिखो जद भी की कोई बैल गम जा तो वो बैल मन्नत मांगे और मन्नत पूरी होता है तो बैल चढ़ाई जाए। लिखो गोसन बाबा का मंदिर सराड़ा सलूम्बर, सराड़ा सराड़ा सलूम्बर, सराड़ा सलूम्बर।
आ तो थे पड्डी होगी सराड़ा जेल, मेवाड़ का काला पानी। आइए तो अठे आ गई। अब किसको बंदी बनाया था? जो प्रजामंडल से जुड़े हुए थे, भूरेलाल बयां। लिखो तो सराड़ा जेल सलूम्बर, सराड़ा जेल सलूम्बर, सराड़ा जेल सलूम्बर। इसे मेवाड़ का काला पानी कहा जाता है, मेवाड़ का काला पानी। आजकल कहां भेजते हैं ऐसे अपराधियों को? जैसे नॉर्मल अपराधी तो यहां रखा जाएगा, फिर बीकानेर, फिर शायद अजमेर में है, कौन सी है नाम भूल गया मैं उस जेल का, है टोडगढ़, टोडगढ़ है कौन सी एक अजमेर में है। अब जो अपराधी बार बार परेशान कर रहे बाजने को डर बट ले जाए, काल कोठरी है बस छह बाई चार की सी है पूरी, बिंगमा सिर्फ सोई के बट ले जाए बंद कर देगा भाई साहब को कुछ नहीं देखेगा, दुनियादारी खत्म। तो शायद अजमेर में है कौन सी, नाम मुझे नहीं ध्यान में, टोडगढ़ ही है क्या शायद, टोडगढ़ है कौन सी है। तो उस समय का ये काला पानी थी, सार्वभौम से कोठड़ी में अब आदमी जिंदगी नरक बन जाए, एकदम पूर्णतः नरक बन जाएगी वहां की जिंदगी। लिखो तो टोडगढ़ बताया तो ने भाई, अजमेर में एक टोडगढ़ है, पूरा कंफर्म नहीं मुझे वो जेल है। आ तो ठीक है लिख लो, मैं बाद में बता दूं देख के अपन क्या करना है। लिखो सराड़ा लिखो, यहां भूरेलाल बयां को कैद किया गया था, भूरेलाल बयां को कैद किया गया था। भूरो लाल कालो पीलो भूरो भूरो, भूरेलाल बयां को कैद किया गया था। लिख लियो। एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो हर बार पूछते हैं, अब भी पूछेंगे, महाराणा प्रताप की अंतिम राजधानी क्या थी? शाबाश। अब कहां है? हाँ, कब बनी थी चावंड राजधानी? एक एक प्रश्न पूछे है, कितने वर्षों तक राजधानी रही, कब बनी, सब पूछा हुआ है। ठीक है, कितना साल है? कितना चावंड राजधानी कितना साल रही? उन दो रट रखिए, सोलह सौ पंद्रह तक रही है चावंड, अट्ठाईस साल रही है, सोलह सौ तेरह मान लेते हैं लगभग, अट्ठाईस साल रही थी चावंड। अमर सिंह के समय भी चावंडी थी राजधानी। महाराणा प्रताप ने लूणा चावंडिया को हरा के जब राजधानी चावंड को बनाई तो सबसे पहले राजा अपने लिए क्या बनाएगा? घर। तो राजा के घर को हम कह देंगे दुर्ग या महल। तो चावंड के उन्होंने महल बनवाए और यहां पर एक माता का मंदिर भी बनवाया था, चामुंडा माता का, वो स्वयं महाराणा प्रताप ने ही बनवाया था।
अब महाराणा प्रताप की मृत्यु हुई उस समय राजधानी भी चावंड थी, तो मृत्यु उनकी चावंड में ही हुई। चावंड के नजदीक ही एक जगह है छोटी सी, बाड़ोली, नजदीक ही है बाड़ोली। तो यहां पर महाराणा प्रताप का दाह संस्कार हुआ। यहां केजड़ बांध के नजदीक उनकी आठ खंभों की छतरी है, जो वर्तमान में कहां आ चुकी है? सलूम्बर। ये चीज इंपॉर्टेंट है। पहले तो लिखो चावंड, चावंड, चावंड। वो जिलो काटी दोबारा किन गए फाइल है। चावंड लिखो, महाराणा प्रताप की अंतिम राजधानी, जिलो निकालना है वापस। महाराणा प्रताप वह चामुंडा माता का मंदिर बनवाया, वह चामुंडा माता का मंदिर बनवाया। नई लाइन में लिखो महाराणा प्रताप की छतरी, महाराणा प्रताप की छतरी बाड़ोली ब्रैकेट में सलूम्बर, बार बार इसे लिखो तभी याद होगी। चावंड आगे फिर सलूम्बर लिखना था, चावंड सलूम्बर में आ गया, बाड़ोली सलूम्बर। महाराणा प्रताप की छतरी बाड़ोली, बाडोली है, बाडोली जो भी बाडोली हो गया शायद, हाँ। यहां आठ खंभों की महाराणा प्रताप की छतरी है। केजड़ बांध है उसके पास में, केजड़ बांध, आठ खंभों की महाराणा प्रताप की छतरी है, आठ खंभों की महाराणा प्रताप की छतरी है। पास में या ब्रैकेट में लिख देना केजड़ बांध के पास, केजड़ बांध के पास। लिख लियो, लिख लियो, शाबाश। यहां से एक नदी आती है, छोटी आ रही है थोड़ी मोटी, कितनी की आ रही। यहां से एक नदी आती है माही, ऐसे आई, ऐसे करके फिर यू टर्न ले गई, ऐसे ही तो है। इसकी दो सहायक नदियां हैं, एक सोम है, एक जाखम है। सोम कहां से आती है? अब वो उदयपुर से आएगी तो सलूम्बर तो आएगा बीच में, दिख ही रहा है। तो सोम नदी अब किससे गुजरेगी? जाखम नदी भी आती है, वो कहां से आती है? वो सोम में मिलती है आके, आपको पता हो बेणेश्वर धाम से थोड़ा पहले मिलती है। हम ये मानते हैं कि बेणेश्वर धाम जो है सोम माही जाखम के संगम पे है, लेकिन वो थोड़ी सी पीछे मिलती है। इसका मतलब ये भी कहां से जाएगी अब? सलूम्बर से। तो नीचे लिखो सोम नदी, लो सोम नदी, माही तो नहीं, माही तो वैसे ही है, माही नहीं टच करेगी सलूम्बर को। सोम नदी कहां से निकलती है? बिछा मेड़ा पहाड़ी उदयपुर से। लिखो, सोम नदी उदयपुर, सलूम्बर, डूंगरपुर से बहती है। सोम नदी उदयपुर, सलूम्बर व डूंगरपुर से बहती है, डूंगरपुर से बहती है, बहती है। जाखम नदी, जाखम नदी प्रतापगढ़, सलूम्बर, डूंगरपुर से बहती है, बहती है, है क्या? प्रतापगढ़, सलूम्बर और डूंगरपुर में आके मिल जाएगी सोम में, सोम में ही तो मिलती है ये। हाँ, अले इडोक सो जिलो छोटो सो पूरो हो गयो। कितना जिला हो गया अपना? नौ हो गया। कितना और रह गया? दस और रह गया। करा दिया, मैं भी कराऊंगा भाई। क्या कद तो जी आया हो अभी हो जाएगा। हम्म, दो तीन और करा देंगा रक्षाबंधन पहले, फिर बच्चा पांच सात बाद करा दिया। ठीक है।